आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि मोस्ट कॉमन एनर्जी सोर्स जो फाउंड होता है अबंडेंस इन अर्थ क्रस्ट में, तो वो कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन है पेट्रोलियम, सेकंड है कोल, थर्ड है नेचुरल गैस और फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ दी अबव। अगर हम बात करें दोस्तों फॉसिल फ्यूल्स की, तो फॉसिल फ्यूल्स कहाँ से फॉर्म होते हैं? सबसे पहले हम कह सकते हैं ऑर्गेनिक मैटर के थ्रू फॉर्म होते हैं, और वो ऑर्गेनिक मैटर जिनका क्या हो गया हो, डिकम्पोजिशन हो गया हो, या फिर हम कह सकते हैं कि वो डिकम्पोज हो गए हो इंटेंस प्रेशर के थ्रू या फिर हीट के थ्रू, और किस चीज़ के अंदर, अर्थ का जो क्रस्ट होता है उसके अंदर। अब ये जो फॉसिल फ्यूल्स होते हैं, हम कह सकते हैं इनको बनने के लिए मिलियंस ऑफ ईयर लगते हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा टाइम में ये फॉसिल फ्यूल बनते हैं। और अगर हम बात करें कि एक डाटा पब्लिश हुआ था 2013 के अंदर, जो क्या किसके थ्रू पब्लिश हुआ था, बाय इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, एक डाटा प्रोड्यूस करा था इन्होंने, ठीक है। और वो डाटे, वो डाटा के अकॉर्डिंग क्या बोला था इन्होंने कि जो कोल है वो कोल सबसे ज़्यादा मोस्ट एबंडेंट फॉसिल फ्यूल है। मतलब दूसरी सब चीज़ें तो ठीक है, मगर सबसे ज़्यादा अबेंडेंट फॉसिल फ्यूल कौन सा है, कोल है। उसी के उसी से रिलेट करके हम हमारे क्वेश्चन का आंसर बोल रहे हैं कि बी जो कोल है वो सबसे ज़्यादा अबेंडेंट है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।